Associative law of union through Venn diagram. Associative law क्या होता है? अगर हमारे पास थ्री सेट्स हों ए, बी और सी और उन पे सेम ऑपरेशन अप्लाई हो, जैसे कि यहाँ पर यूनियन है, तो यानी हमने अगर A union B union C लेना है तो ये यूनियन हम दो तरह से ले सकते हैं। इसका क्या मेथड होगा कि अगर हम या तो ए और बी का यूनियन पहले ले लें, मैं इस पे ब्रैकेट लगा रही हूँ जिससे ये पता चलता है कि पहले हमने ब्रैकेट के अंदर वाला ऑपरेशन अप्लाई करना है। तो पहले अगर हम ए यूनियन बी ले लें और उसका आंसर में जो सेट आएगा उसके साथ सी का यूनियन ले लें, तो इससे हमारे पास इन तीनों सेट्स का यूनियन आ जाएगा। दूसरा मेथड ये है कि अगर हम पहले बी और सी का यूनियन ले लें और उसके आंसर के साथ ए का यूनियन ले लें तो यहाँ से भी हमारे पास एक सेट आएगा। और एसोसिएटिव लॉ ये कहता है कि इन दोनों तरीकों से हमारे पास सेम आंसर आएगा, यानी सेम सेट आएगा। एसोसिएटिव लॉ से क्या मुराद है कि अगर हमारे पास तीन सेट्स हों और उन पे सेम ऑपरेशन अप्लाई हो रहा हो, जैसे यहाँ पर यूनियन अप्लाई हो रहा है, तो अगर हम पहले दोनों सेट्स का यूनियन लेके उसके आंसर वाले सेट के साथ सी का यूनियन ले लें, या अगर हम पहले आखिरी दोनों सेट्स का यूनियन लें और उस यूनियन के साथ ए का यूनियन ले लें, तो हमारे पास दोनों तरह से सेम सेट आएगा, सेम रिजल्ट आएगा। तो इसे कहा जाता है एसोसिएटिव लॉ ऑफ यूनियन। तो अगर हमारे पास एसोसिएटिव लॉ लिखा हो तो इससे मुराद ये है कि हम थ्री सेट्स की बात कर रहे हैं। एसोसिएटिव लॉ हमेशा थ्री सेट्स के ऊपर अप्लाई होता है। तो इस वीडियो में हमने देखना है कि हम Venn Diagram के थ्रू किस तरह से एसोसिएटिव लॉ ऑफ यूनियन को प्रूव कर सकते हैं। Venn Diagram में हम डायग्राम्स के थ्रू सेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। पहले हम सेट्स की एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो हमने कुछ सेट्स लिए हैं। हमारे पास पहले यूनिवर्सल सेट है वन टू थ्री से ट्वेंटी तक, यानी ये फर्स्ट ट्वेंटी नेचुरल नंबर्स हैं। उसके बाद सेट ए है one two three four six, set B है थ्री फोर फाइव एट नाइन और सेट सी है फोर फाइव सिक्स इलेवन थर्टीन। तो हमारे पास तीन सेट्स हैं ए बी सी और इन पे हमने एसोसिएटिव लॉ को Venn Diagram के थ्रू प्रूव करना है। तो इसके लिए हमें एक यूनिवर्सल सेट भी दिया गया है जिसके अंदर से ए बी सी निकले हैं, यानी ए बी सी जो है वो सेट you के सबसेट्स हैं। और इन सेट्स के लिए एसोसिएटिव लॉ क्या है? A union B union C में हम अगर हम पहले ए यूनियन बी ले लें या A union bracket B union C, यानी कि पहले बी यूनियन सी लेके उसके साथ ए का यूनियन लें, तो ये रिजल्ट इक्वल आएगा। तो पहले हम यहाँ पर लेफ़्ट हैंड साइड को Venn Diagram से ड्रॉ करेंगे, उसके बाद हम राइट हैंड साइड को ड्रॉ करेंगे और हम प्रूव करेंगे कि ये दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं। तो Venn Diagram के लिए सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं इस तरह से जो यूनिवर्सल सेट यू को रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पर हम कोने में यू लिख देते हैं। इसके बाद हम जो अंदर सेट्स होंगे यानी ए बी सी यानी जो यू के सब सेट्स हैं उनको हम सर्कल्स के तौर पर ड्रॉ करते हैं। तो पहले हम सेट ए के लिए सर्कल ड्रॉ करते हैं, यानी ये जो हमने सर्कल ड्रॉ किया है ये सेट ए का सर्कल है। इसी तरह अब हम सेट बी के लिए सर्कल ड्रॉ करेंगे, लेकिन पहले हमने ये देखना है कि क्या सेट ए और बी में एलिमेंट्स कॉमन आ रहे हैं या नहीं। तो हम अगर देखें तो सेट ए और बी में फोर और थ्री कॉमन है, तो इसका मतलब है कि जो हम सेट बी का सर्कल ड्रॉ करेंगे वो सेट ए के सर्कल को इस तरह से ओवरलैप करेगा। तो इस तरह से हम दूसरा सर्कल ड्रॉ करेंगे जो सेट बी को रिप्रेजेंट करेगा। अब हमने सेट सी के लिए सर्कल ड्रॉ करना है और अगर देखा जाए तो जो सेट सी में एलिमेंट फोर है ये सेट ए का भी मेंबर है और बी का भी मेंबर है। इसी तरह से सेट बी में, सेट सी में जो एलिमेंट फाइव है वो सेट बी का भी मेंबर है। इसका मतलब है कि सेट सी ए और बी के साथ ओवरलैप कर रहा है। तो हमने इस तरह से इसका सर्कल ड्रॉ करना है कि ये बाकी दोनों सेट्स के साथ इस तरह से ओवरलैप करे, यानी उनका कुछ पोर्शन इसके साथ कॉमन आए। तो इस तरह से हम सेट सी का सर्कल ड्रॉ करेंगे। अब हम इसके अंदर इन, इन नंबर्स को लिखते जाएंगे जो भी हमें गिवन है। तो सेट ए में हमें गिवन है वन टू थ्री फोर सिक्स। तो पहले हमने देखना है कि ए और बी में कॉमन क्या है, तो इनमें कॉमन है थ्री और फोर। तो इसका मतलब है कि ए और बी का ये जो कॉमन रीजन है, ये जो कॉमन रीजन है ये ए और बी का है सिर्फ। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे थ्री, लेकिन अगर हम देखें तो फोर सी में भी है, फोर सी का भी एलिमेंट है। तो इसका मतलब है कि हमने फोर को ऐसी जगह लिखना है जो पोर्शन तीनों सेट्स में कॉमन हो। तो यहाँ पर ये जो पोर्शन होता है ये वाला, ये तीनों सेट्स में कॉमन पोर्शन होता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे फोर, जहाँ से हमें ये पता चलता है कि फोर सेट सी में भी है, ए में भी है और बी में भी है। तो इसी तरह से अब हम सेट ए के बाकी एलिमेंट्स लिखेंगे। वन टू थ्री फोर हमने लिख लिए हैं, सिक्स। अब हम सेट बी लिखेंगे तो सेट बी के पहले दो एलिमेंट्स ऑलरेडी लिखे जा चुके हैं। अगर हम सेट बी को देखें इसके सर्कल को तो थ्री फोर इसके अंदर लिखे जा चुके हैं, तो हम लिखेंगे फाइव एट और नाइन। लेकिन अगर हम देखें तो फाइव बी और सी में कॉमन है, तो वो उनके कॉमन रीजन में आएगा, तो बी और सी का कॉमन रीजन ये वाला होता है। तो इसका मतलब है कि हम फाइव को यहाँ पर लिखेंगे, जिससे मुराद ये है कि फाइव सेट बी में भी है और सी में भी है। तो यहाँ पर हमने लिख लिया थ्री फोर फाइव, तो पीछे रह गया एट और नाइन, तो वो हम सेट बी में लिख लेंगे। अब इसी तरह से हमने सेट सी के मेंबर्स लिखने हैं, तो इसमें हमारे पास हैं four five six eleven thirteen. Four five already लिखे जा चुके हैं और सिक्स जो है वो सी और ए में कॉमन है। तो इसका मतलब है कि सी और ए का जो कॉमन रीजन है वो कौन सा होगा, वो ये वाला होगा। तो हमने सिक्स को यहाँ पर लिखना है, तो हम इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे। सेट ए के रीजन से हम रिमूव करके ए और सी के कॉमन रीजन में यहाँ पर लिखेंगे। तो हमारे पास आ गया फोर फाइव सिक्स और यहाँ पर हम लिख देंगे इलेवन और थर्टीन। तो ये हमारे पास एक यूनिवर्सल सेट की रेक्टेंगल थी जिसके अंदर हमने उसके सब सेट्स को इस तरह से लिख दिया। अब हम यहाँ पर एसोसिएटिव लॉ अप्लाई करेंगे, लेकिन उससे पहले हमने सेम इसी को दोबारा से ड्रॉ करना है, यानी इसी Venn Diagram को दोबारा से ड्रॉ करना है। तो मैं इसको यहाँ पर कॉपी कर लेती हूँ। इसको हम दोबारा से क्यों ड्रॉ कर रहे हैं, क्योंकि हमने इसमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को प्रूव करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर क्या है कि पहले हम ए और बी का यूनियन लें, उसके बाद हम उसके साथ सी का यूनियन लें। तो अगर हम ए और बी का यूनियन लें तो उसमें कौन सा पोर्शन आएगा, उसमें अगर हम इसको शेड कर दें तो उसमें ये सारा पोर्शन इंक्लूडेड होगा। इसको हम इस तरह से शेड कर सकते हैं, यानी कि इसमें ए और बी का जितना भी रीजन आ रहा है सेम आ रहा है, यूनियन में हमने सबको लिखना होता है, तो ये सारा रीजन इसमें आ जाएगा। तो ये जो हमारे पास शेडेड पोर्शन है ये क्या है, ए यूनियन बी। अब इसके साथ हमने सी का यूनियन लेना है, यानी अब हमने इसके साथ बाकी जो पोर्शन बच गया सी का वो भी इंक्लूड कर देना है। तो उसको भी हम सेम शेड देंगे क्योंकि ये पूरा एक ही ऑपरेशन को या एक ही टर्म को शो कर रहा है। कौन सी term, A union B union C. तो ये हमारे पास आ गई लेफ्ट हैंड साइड। अब हम राइट हैंड साइड को देखते हैं, तो राइट हैंड साइड में अगर देखा जाए तो हमारे पास क्या है, A union B union C, यानी पहले हमने बी और सी का यूनियन लेना है। तो अगर हम बी और सी का यूनियन देखें तो इसमें हमने बी और सी को उनके कॉमन पोर्शन को, सॉरी, उसके सारे पोर्शन को शेड करना है। तो इसको सारे को शेड कर देते हैं इस तरह से। ये आ जाएगा बी यूनियन सी, यानी बी और सी के सारे एलिमेंट्स को हमने लिख लिया, यानी सारे एलिमेंट्स को हमने कवर कर लिया। तो ये हमारे पास आ गया बी यूनियन सी, और इसके बाद जो आंसर आया यानी ये शेडेड एरिया, इसके साथ हमने ए का यूनियन लेना है। तो इसके साथ जब ए का यूनियन लेंगे तो इसमें ये सारा पोर्शन कवर हो जाएगा, यानी ए भी इसके साथ शामिल हो जाएगा। तो ये हमारे पास आ गई राइट हैंड साइड। तो अगर हम देखें तो लेफ्ट हैंड साइड में भी यही सारा पोर्शन शेडेड है, यानी ए बी और सी के सर्कल के अंदर वाला पोर्शन शेडेड है। राइट हैंड साइड में भी ए बी सी सर्कल्स के अंदर वाला पोर्शन शेडेड है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि अगर हमने तीनों सेट्स पे यूनियन अप्लाई किया है तो दोनों पॉसिबिलिटीज़ से हमारे पास सेम आंसर आ रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि right hand, left hand side और राइट हैंड साइड इक्वल हैं। इस बात का क्या मतलब हुआ कि A union B union C को दोनों तरह से जब हम लेते हैं तो हमारे पास सेम पोर्शन शेडेड आता है Venn Diagrams में। तो इस तरह से हम एसोसिएटिव लॉ को अप्रूव करते हैं Venn Diagrams के थ्रू। तो आज का हमारा टॉपिक था associative law of union through Venn diagram.